हजारों एकड़ बीघा के खेत है, सब डूब गए, सब परेशान है भाई।
हज़ारों एकड़ बीघा हज़ार हज़ार डेढ़ हज़ार से कम नहीं है।
किसी के पास ताले में खेत था वो भी डूब गया। हाँ, कोई सब शाम सुबह नहर देखते हैं कि पानी आ रहा है कि बंद हुआ है। कुछ जब पानी नहीं आता खुश हो जाते हैं, जब पानी आता है दुखी हो जाते हैं। ये सब प्रॉब्लम है भाई, कोई सुनता नहीं है। आते हैं कहीं चले जाते बोल के इधर से उधर देख कहाँ भाई बना देंगे, ये कर देंगे, वो बोरा बोरा दे रहे हैं हजार लगाओ, बोरा गिर गया सब, कि क्या करेंगे हम लोग? या तो गांव भर में इनके मिट्टी भाग उसे बहाए, कोई के सब पानी जैसे आता है रेत के बह जाता है ना, कोई अधिकारी आए देखने ना कोई देखने आता। ठेकेदार बोलता हम पैसा दे हैं भाई, बना रहे हैं, जेसीबी भेज रहे हैं, कोई आता ही नहीं है यहाँ पे। हम आगे बोले सफाई कर रहे हैं, कोई आता नहीं है। क्या करेंगे भाई हम लोग? ये तो करेंगे बस देखेंगे, नहीं देखेंगे, गुहार करेंगे। किसी के पास जा, जाते हुए अनिल भाई हमारे आए हैं, अगर इन्हीं के सहारा है, अगर कुछ कर सकते हो तो ठीक है ना, कोई विधायक ना कोई एमपी है, कोई नहीं आता है।
अब आप यहाँ पे देख लें सर्वे माइनर खंड दो का जो दो की जो हालत है, आप देख रहे हैं कई दिनों से लगातार चर्चा में ये विषय बना हुआ है। 19 साल हो गया है इस नहर को बने हुए। 19 सालों में इस साल शायद गवर्नमेंट को दया आई थी, उन्होंने अपने अधिकारियों को ये कहा कि इसमें पानी छोड़ा जाए। पानी छोड़ तो दिया गया, लेकिन इसकी प्रॉपर वे में सफाई नहीं हुई थी, जिसकी वजह से आज उसका भुगतान यहाँ के किसान भुगत रहे हैं। जगह जगह कटी हुई है यह नहर और कटने के बाद पानी इतना जा चुका है इन किसानों के खेत में कि उनकी पूरी फसल डूबी हुई हो, बर्बाद हो रहे हैं, रो रहे हैं, बिलख रहे हैं। शायद कुछ लोगों ने ये तक प्लान कर लिया हो कि अगर ये हमारी समस्या का समाधान नहीं हुआ तो हम भी फांसी लगाएंगे, हम भी अपने परिवार को जहर खिलाएंगे और उनको मार देंगे, क्योंकि गरीब बेचारा उसके पास सिर्फ यही धन होता है, उसका फसल, लेकिन अगर उसका फसल ही बर्बाद हो जाए तो फिर आखिर वो करे तो क्या करे। इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं भाजपा नेता अनिल श्रीवास्तव। आइए सीधा इनसे जानते हैं कि इस जो नहर विभाग की ये जो गलतियां हुई हैं, जो लापरवाहियां हुई हैं, उसके ऊपर इनका क्या विचार है। ये अनिल जी, आपने जो देखा ये मंजर इस वक्त पूरा हज़ारों एकड़ ज़मीनें जो है किसानों की जिसमें धान की रोपाई हुई थी ये डूब रही हैं, इसके ऊपर आप क्या कहना है? इससे पहले मैं ये जानना चाहूँगा कि जैसे अब तक आपने सिर्फ भ्रष्टाचार के ऊपर ही काम किया है, भ्रष्टाचारियों के खुलासे को उजागर किया है, तो आज ऐसा क्या हुआ कि आपने जनहित में ये काम करना शुरू किया और आज लोगों के लिए आप यहाँ तक आए, क्या वजह रही?
देखिए, मैं सबसे पहले जिन किसानों के साथ ये इतना बड़ा अत्याचार हुआ है, जो दिक्कतें आई है, उसके लिए मैं किसानों के प्रति अपनी संवेदना संवेदना भेंट करता हूँ और अफसोस जाहिर करता हूँ। और मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ कि मैं इन जिन जिन अधिकारियों की लापरवाही से ये सब हुआ है, मैं उनके विरुद्ध उनकी जांच करवाऊंगा और जो भी दोषी इसमें पाए जाएंगे उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होगी।
और दूसरी बात मैं आपको बता दूं, ये जितना भी नुकसान इन किसानों का हुआ है, मैं उसके लिए अपने ज़िले के अधिकारी से बात करूंगा, माननीय मुख्यमंत्री जी से भी बात करूंगा और उनको ये इसका भरपाई के लिए मैं पूरी प्रयास करूंगा, उनको मुआवजा दिलाऊंगा। रही बात आपने कहा कि मैं खाली भ्रष्टाचार पे काम करता हूं, ऐसा कभी नहीं है। मैं हमेशा जब भी कोई विषय समाज के प्रति आया है, मैं उसमें बढ़ चढ़ करके भाग लिया हूँ। ये जाहिर है कि आपने नहीं उसको दिखाया हो तो वो अलग बात है। मैं हमेशा सदैव जनता के लिए ही काम करने के लिए करता हूँ, करता हूँ, करता रहूँगा। ऐसा कुछ नहीं है। भ्रष्टाचार की अभी आप मेरे पास उस पर इस विषय पे बात कर लें, उसके बाद भ्रष्टाचार की मैं और आपको क्या-क्या दिक्कतें हैं मैं उसमें आपसे अवगत कराऊंगा। मैं इस पे आपको फ़िलहाल आपको इतना बता दूं कि जो भी ये भ्र, जो भ्रष्ट मतलब ये जो भी अधिकारियों के कारण ये दिक्कतें आई है, मैं इसको पहले अपने सीनियर जिला के अधिकारियों से बात कर रहा हूं और बात कर कर के इसमें जो है जो भी दोषी हैं उनके विरुद्ध सख्त से सख्त कार्रवाई का मांग करता हूं और कार्रवाई भी करवाऊंगा।
अनिल जी, एक बात यहाँ पे ये सामने आ रही है कि जैसे अभी इस साल इसमें पानी छोड़ा गया है, तो अभी जैसे दोषी जो एट प्रेजेंट अभी जो होंगे अधिकारी, उन्हीं के ऊपर ही दोष होगा, लेकिन दोष उनका कहीं ना कहीं बहुत कम है, क्योंकि ये नहर 2002 में इसका निर्माण हुआ था। 2002 से लेके आज तक इसमें कभी ना सफाई हुई और ना ही पानी छोड़ा गया। तो इसमें क्या लगता है आपको कि कहाँ तक इसमें भ्रष्टाचार हुआ रहेगा, कितनी गबन हुए रहेंगे? क्या ऐसा नहीं लगता आपको कि हर साल इसमें बजट आता रहा होगा साफ़ सफाई के लिए? इसके बारे में आपका क्या कहना है?
देखिए, ये जानकारी मुझे पहले नहीं किसी ने अवगत कराया या मैंने भी खुद ध्यान नहीं दिया, मगर मेरी जानकारी में आया है। तो इसमें चाहे पिछले दोषी रहे हों या अब दोषी रहे हों, मैं इसकी तह तक जाऊंगा और इसकी पूरी जि, जिसकी भी गलतियां हैं, जिसने भी भ्रष्टाचार किया है, उनका भ्रष्टाचार उजागर करूंगा और सख्त से सख्त कार्रवाई करवाऊंगा।
तो ये थे हमारे साथ anil Shrivastava, जिन्होंने विश्वास दिलाया है कि इसमें जो भी भ्रष्टाचार हुआ है, जितने भी लोगों की इसमें जो है इन्वॉल्वमेंट रही होगी, उसके ऊपर ये बिल्कुल उनका खुलासा करेंगे और इसके ऊपर कार्रवाई करवाएंगे। और इन्होंने किसान, यहाँ के किसानों को ये आश्वासन दिया है।